Hello guys, welcome to my channel World of Embroidery. आज मैं आपको इस woolen flower के डिज़ाइन को बनाना सिखाऊंगी, तो चलिए शुरू करते हैं। इस फ्लावर को बनाने के लिए हमें इन दो पेंसिलों की ज़रूरत पड़ेगी और फिर इसके बाद इस धागे को हम ऐसे रखेंगे, इतना धागा छोड़ते हुए, और यहाँ बराबर ऐसे पेंसिल को कर लेंगे और यहाँ ऐसे धागे को लपेटेंगे पेंसिल के ऊपर, और ये कम से कम पच्चीस लेने हैं। और ऐसे धागों को सरका देना है बीच में। और ये पच्चीस हो चुके हैं यहाँ पर। इसके बाद इस धागे को इसके साथ ऐसे बांध देना है। और इस धागे को कट कर देंगे। इसके बाद सुई के अंदर अलग से एक धागे को पिरा लिया है, इसको हल्का सा ऊपर सरका लेंगे धागों को, और फिर इसके बराबर में से ऐसे सुई को सारे धागों के नीचे से निकालना है। इतना धागा छोड़ करके यहाँ वाला ये जो फर्स्ट लूप है इसके अंदर से भी एक बार और निकालेंगे सुई को, फिर इतना धागा छोड़ देंगे, कट कर देंगे। ऐसे ही दूसरी तरफ करेंगे। और यहाँ फर्स्ट वाले लूप में से ऐसे निकाल देंगे और फिर इसको और इसको एक साथ ऐसे बांध देंगे अच्छे से। ऐसे ही इसके दूसरी तरफ बांधना है।
और इन धागों को अब कट कर देंगे, ये जो एक्स्ट्रा धागे हैं। इसके बाद इन धागों को हम ऐसे निकाल देंगे और फिर इसको ऐसे करके हम फैला देंगे और ऐसे करके इसको पिचका देंगे ऐसे। और फिर इस फ्लावर को यहाँ ऐसे रखेंगे कपड़े के ऊपर और यहाँ ऐसे सुई को ऊपर निकालेंगे और फिर एक मोती लेंगे और यहाँ ऐसे लगा देंगे। अब यह फ्लावर बन करके तैयार है। आपको ये कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही घंटी के निशान को दबाएं ताकि आप मेरी आने वाली सभी वीडियोस को देख सकें। Thank you for watching my video.